Hello friends, welcome on kitchen expert corner. आज की रेसिपी जो हम बना रहे हैं ये है समोसे। जी हाँ, वो भी सैंडविच मेकर में, पर विदाउट ब्रेड। देखिए, बिना तेल के हम सैंडविच के जैसे समोसे कैसे बना सकते हैं, बिल्कुल समोसे के टेस्ट में उतने ही करारे। तो वीडियो में बने रहिएगा और एक एक चीज़ को बहुत ही ध्यान से देखिएगा। मैंने पूरी रेसिपीज़ को स्टेप में कवर किया है, तो अभी मैं फर्स्ट स्टेप में हूँ। यहाँ पे हम थोड़ी प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें मैं कुछ मसाले को भून रही हूँ। जीरा लिया है मैंने एक चम्मच, दो चम्मच धनिया है और दो लाल मिर्च है। इसको मैं हल्का सा क्रश करना है, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा रोस्ट कर रही हूँ। देखिए, इसकी आवाज़ भी बहुत अच्छी थी और यस, ये बिल्कुल हो चुका है। अब इसको मैं थोड़ा सा क्रश कर लूँगी। क्रश आपके ऊपर है, आप बहुत बारीक करना चाहते हैं तो कीजिए। मैं हल्का दरदरा करूँगी कूट कर। ये मैंने बना लिया। अब इसके बाद की जो रेसिपी है, इसमें हम डो बनाएंगे। इसमें हम डो बना रहे हैं, पर सबसे पहले मैंने गर्म पानी लिया है। इस गर्म पानी को मैंने बताऊंगी मैंने क्यों लिया है। यहाँ पे मैंने मैदा लिया है, वो पूरा एक कप है। अजवाइन है, नमक है, खाने वाला सोडा है और पाउडर शुगर है और है घी। जी हाँ, कभी भी अगर आपको समोसे या कोई भी चीज़ ना करारे बनानी है ना, तो उसकी जो मोइन आप लगाते हैं ना, वो घी से लगाइए, तो बहुत ही करारे बनेंगे। अभी मैंने सारे ड्राई चीज़ों को मिला लिया है और एक हल्का सा करारापन लाने के लिए मैं इसमें एक टिप आपको बताऊंगी। समोसे को बहुत अच्छा करारा करना पड़ता है, पर हल्का सा एक मेथड है वो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ। इससे पहले भी मैंने आपको बताया है कि मैं बस हाथों के बीच में दबाकर मोइन को मिलाकर लगाती हूँ। ये देखिए, इस तरीके से आप लगाएंगे ना तो आपका मोइन बहुत अच्छे से लगेगा और बिल्कुल बराबर से लगेगा। देखिए, घी जो था वो मेरा मेल्टेड नहीं था, इसलिए मैंने गर्म पानी लिया है। अगर घी आपका मेल्टेड भी हो तो भी आप गर्म पानी से ही आटा लगाइए। जी हाँ, और इसका आटा बिल्कुल भी ज़्यादा ऐसे हाथ से मिला के रोटी की तरह नहीं लगाते। ये देखिए, मैं हल्के हल्के ऐसे मिला रही हूँ और देखिएगा बीच में भी दो मिनट के बाद ये कैसा आ, हो जाएगा इसका टेक्सचर। ये देखिए, अब यहाँ पे हम इसको मिला ले रहे हैं और ये देखिए दरदरा के जैसा हो जाएगा और फिर हमें इसे मिलाना है। जी हाँ, मैं बार बार बोल रही हूँ, इसे गूँथना नहीं है। हल्का पानी का छींटा देके हम इसे एक बार सिर्फ मिला लेंगे। बस ऐसे ही मिलाना है, बस इसको हमें बांध देना है, गूँथना नहीं है आटे की तरह। अगर हम एक बार गूँथ देंगे ना तो फिर ये रोटियां जैसा ये बन जाएगा और समोसे जैसा ये खास्ता नहीं बन पाएगा, तो इसका ध्यान रखें।
देखिए ये मिलाते मिलाते ये बहुत ही अच्छी तरीके से ऐसे बंध जाएगा। देखिए बंध गया ना। बस ऐसे ही सारे को मिला लेना है मुझे। और ये देखिए ये बंधा हुआ आटा बनकर तैयार हो गया। अब इसके ऊपर हल्का सा तेल ला लगा के ना हम इसको थोड़ा चिकना कर लेंगे ताकि हमारा आटा सूखे ना, और उसको हम एक बाउल से ढक देंगे लगभग टेन मिनट्स के लिए। इस तरीके से अगर आप बनाएंगे ना तो आपके जो समोसे के ऊपर के कवर होते हैं ना वो बहुत फाइन होते हैं। अगर आप ऐसे फ्राई करके भी बनाएंगे ना तो बहुत अच्छा बनेगा। चलिए अब आलू की स्टफिंग कर लेते हैं स्टेप थ्री में। अब यहाँ पे मैंने गर्म पानी लिया है, इसके लिए मैं पानी गर्म कर रही हूँ और इसमें मैं आलू डाल रही हूँ। ये मेरे आलू पिल करके छोटे छोटे कटे हुए हैं। जी हाँ, आप पिलर के थ्रू पिल कर लीजिए, उसके सारे आप पिल ऑफ करके सारे उसके छिलके निकाल लीजिए। और नमक थोड़ा सा डाला है मैंने, और इसको डाल के मैं इसको ढक के पकाऊंगी लगभग टेन मिनट्स के लिए। टेन मिनट्स में ये हाफ कुक होगा और मैं इसको वैसे ही निकालूंगी। ये देखिए ये पक गया है और अब मैं इसको स्ट्रेनर के थ्रू स्ट्रेन करके एक बाउल में निकाल के रख लूँगी। मसाले हैं मेरे पास, थोड़ा प्याज है, वो मसाला जो मैंने बनाया था, और हरी मिर्च। इसके अलावा थोड़े सूखे मसाले लगेंगे। मैंने दो चम्मच तेल गरम किया है और उसमें हींग, अजवाइन डाली है और जब ये चटकने लगे ना तब मैंने इसमें हरी मिर्च डाली है। जब हरी मिर्च थोड़ी सी सौटे हो जाए तो देखिए ये सौटे हो रही है, और तब इसमें मैंने पीनट्स डाले हैं। पीनट्स भी हल्के से सौटे हो जाएं तो फिर मैं इसमें एक प्याज डालूंगी, वो भी बिल्कुल रफली चॉप्ड। जी हाँ, हल्का सा इसको मिलाऊंगी और नमक डाल के मैं इसको ढक दूंगी। बस लगभग दो या तीन मिनट के बाद ये सॉफ्ट हो जाएगा। आपने देखा है मैं हमेशा सब्जियों में नमक बाद में डालती हूँ ग्रेवी में, पर मैं इसमें पहले डाल रही हूँ। यहाँ पे स्पाइसेस डाले हैं मैंने जो मेरे पास बने हुए थे, और उसके बाद मैं थोड़े और मसाले डालूँगी जैसे हल्दी, लाल मिर्च का पाउडर, और इसको हल्का सा सौटे करूँगी सबको। अब मेरे पास जो हाफ कुक बॉयल आलू पड़े थे ना उसको मैंने इसमें डाल दिया है। ये देखिए इसको हल्का सा चला दूँगी, हल्का सौटे करना है लगभग एक दो एक दो सेकंड या मान लीजिए थर्टी सेकंड तक। और फिर वाटर इसमें डालनी है मुझे लगभग एक प्याली। जी हाँ, एक बाउल आप पानी डाल दीजिए और इसको ढक दीजिए लगभग सेवन मिनट्स के लिए। आफ्टर सेवन मिनट्स देखिए कितने अच्छे से पक गया है और इसमें सारे मसालों का फ्लेवर चला गया है। इसको मैं चेक कर रही हूँ। जी हाँ, ये बहुत अच्छे से हो गया। आप चाहें तो इससे भी कर सकते हैं, मैशर से भी कर सकते हैं, पर मैं एक ऐसी ट्रिक बता रही हूँ जो कोई भी कर सकता है। इनफैक्ट बैचलर्स अगर बना रहे हैं ना तो वो भी कर सकते हैं। सारे मसाले डाल के मैंने ये ग्लास के बिल्कुल बेस से इसको अच्छे से मिला दिया है, बहुत अच्छा बन जाता है, पता है। ये देखिए मसाला मेरा बिल्कुल तैयार हो गया, बन गया ना बिल्कुल बाज़ार जैसा।
चलिए अब तीसरी स्टेप कर लेते हैं और हम सैंडविच मेकर को ऑन कर लेते हैं। सैंडविच मेकर को हमें गर्म करना है। ये गर्म हो रहा है और इस समय ये दोनों लाइट जल रही है। जब ये एक बार हो जाएगा ना तो एक लाइट बंद हो जाएगी। तो सब लोग जानते हैं जैसा सैंडविच मेकर होता है। फिर देखिए यहाँ मैं गोले नहीं बना रही, बस हाथों से इकट्ठा करके एक छोटा सा रोल बना दिया और इसकी एक दो बड़ी पूरियाँ मुझे बेलनी है। मैं लगभग चार पूरियाँ बेलूँगी। अभी मैं दो बना रही हूँ और आपको दिखाती हूँ कि दो तरीके से मैं इसको कैसे सैंडविच मेकर में डालने वाली हूँ। इसको मैंने स्क्वायर में कट कर लिया है। ये देखिए एक और है, उसको भी मैंने स्क्वायर में कट कर लिया। इसके ऊपर रख के ही काट लीजिए, बिल्कुल बराबर शेप में कट जाएगी। इससे आपको ब्रेड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए घर का है सामान और बिल्कुल बिल्कुल समोसे की तरह ये आपको मिलेगा भी खाने को। मेरे घर में तो ये बहुत प्रचलित है, सबको बहुत पसंद है और मेरे लिए भी बहुत आसान है। और सबसे बड़ी बात है कि ये हेल्दी है, बहुत कम तेल में बनता है। देखिए हल्का सा ग्रीस किया ना मैंने तेल से, और तो तेल लगाया नहीं, बस इस पर डाली फिलिंग। इसको टू साइड्स किया, जैसे समोसे इसमें जाएंगे ना सैंडविच मेकर के जो उसकी जगह है उसके हिसाब से मैंने दो जगह पे इसमें मसाला डाल दिया है। और ऊपर से ये देखिए, और ऊपर से एक दूसरा ये कवर जो मैंने बनाया था, दो बनाए थे ना, तो अभी दूसरा, इसके दोनों सब सबसे पहले पॉइंट्स पे आप इसको दाबिए और फिर साइड्स में इसको ज्वाइन कर दीजिए। कुछ भी नहीं करना, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही। लेकिन यहाँ पे थोड़ा ध्यान रखिएगा कि कट ना लगे। थोड़ा सा लग गया तो कोई बात नहीं है, इसमें तेल तो अंदर जाएगा नहीं, पर हाँ थोड़ा अच्छा सा एक लुक आ जाएगा इसलिए। ये देखिए ये अब ये बंद हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ। ये गर्म है, हमेशा गर्म सैंडविच मेकर में ही कभी भी सैंडविच भी बनाइए ना तो पहले एक बार अच्छे से उसको गर्म कीजिए। ये देखिए ये बीच में जाके वो बैठ गया और ऊपर से वो कट हो जाएगा। बस अब ये दूसरे तरीके से भी मैं आपको दिखा दे रही हूँ। सेम स्क्वायर है और उसको मैंने बीच से कट कर दिया है। ट्रायंगल शेप में ये आ जाएगा। जब हम स्क्वायर को कट करते हैं ना तो वो ट्रायंगल शेप में आ जाएगा, ठीक है ना। अभी ऐसा करके मैंने चार बना लिया है, चार परत मेरी बन गई है। अब दो परत में मैं फिलिंग डालने वाली हूँ। फिलिंग उतना ही डालिए जितना कि आप उसके अंदर उसको पैक कर सकते हैं। पॉकेट के जैसा बन जाएगा ये। हाथों से या स्पून से आप उसको थोड़ा स्प्रेड कर दीजिए, फैला लीजिए ताकि वो अच्छे से बन जाए। ये देखिए हो गया। अब इसके ऊपर से जो दूसरे कवर्स हैं मैं उसको लगा दूँगी। बस इसके सबसे पहले पॉइंट्स मिलाने हैं और बाद में धीरे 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 इसको बिठा देना है। ये देखिए कोई भी इसमें पानी लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें पानी लगाने से कोई ऐसा आ, ये दिक्कत नहीं होने वाला। अगर ये खुल भी जाता है तो उसके अंदर ये आराम से पैक्ड ही रहेगा। ऐसा दोनों बना लिया मैंने और दो जो जगह बाकी थी उसमें मैंने डाल दिया। तो देखिए दोनों तरीके मैंने बताए हैं आपको, जो भी इजी लगता है वो आप बनाइए। ये गरम है sandwich maker, मैंने उसी में दोनों डाल दिए। ये चारों के चारों पीसेज इसके अंदर आ गए हैं। अब मैं इसको ढक दूँगी। तेल तो मैंने ऊपर से ग्रीस कर दिया था तो ये ऊपर से भी लग जाएगा। और एक चीज़, इसमें मुझे सैंडविच मेकर को ओपन नहीं करना है, ये स्विच ऑन और ऑफ होता रहेगा लगभग फोर टू फाइव टाइम्स। और जितना अच्छे से ये होता जाएगा ना उतना ही ज़्यादा ये करारा होता जाएगा। तो जो भी इसके अकॉर्डिंग ये ऑटोमेटिकली जैसे भी बंद होएगा ना तो ये अपने आप ठंडा होगा और फिर अपने आप ये ऑन हो जाएगा। और ये देखिए लास्ट जो मैंने जो फोर टाइम के बाद जो मैंने वेट किया ना तो ये ऐसा बन के आया। बताइए सैंडविच मेकर में इतने करारे समोसे बिल्कुल भी अमेजिंग है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और देखिए मैं आज सैटरडे संडे ये रेसिपी लेके आती हूँ कि आप लोग इसको ट्राई कर सकें। तो चलिए बस मैंने निकाल लिया है, अब सर्व कर देती हूँ। बहुत ही गर्म है और इतने करारे हैं ना कि जैसे हाथ से भी हम उठा रहे हैं ना तो फिर वो पता चलता है कि ये इतने ज़्यादा करारे हैं। बस सर्व करने को तैयार हैं हमारे समोसे, वो भी सैंडविच मेकर में। तो एक पन दो काज हो गए ना। और बताइए रेसिपी कैसी लगी, प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कीजिए with bell icon. Thanks for watching, bye bye.